राज्यसभा की करवाई आज भी नहीं चल सकी और इसे 27 दिसंबर तक के लिए स्थगित कर दिया गया पुर्व प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग ने के खिलाफ प्रधान मंतरी नरेंद मोदी की कतिट टिपनी के मामले में राज्यसभा में शीतकालिन शत्र की शुरुआत से ही जा मंतरी की कतिट टिपनी के मामले में गतिरोध का मुद्दा उठाया आजाद ने कहा कि गतिरोध को दूर करने के लिए बनी समीति की अब तक सिर्फ एक भी बैठक हुई है आज सब्ता का आखरी कामकाजित दिन है और फिर आवकाश के मदे नजर गतिरोध दूर करने के प्र उन्होंने कहा कि गतिरोद दूर करने के लिए दोनों पक्षों के बीच वारता चल रही है और उन्हें विश्वास है कि कोई ना कोई हल निकल आएगा कोहल ने कहा कि कॉंग्रेस के सदस से सदन की बैठक चलने दे जनता सब देख रही है इस पर सदन में कॉंग्रेस के उपनेता आनन शर्मा ने कहा कि विपक्ष भी चाहता है कि सदन में चर्चा हो और विधैक पारित हो लेकिन गतिरोद दूर होने तक सदन की करवाई स्थगित करनी चाहिए